कोरोना तो चला गया, लेकिन उसकी छाप अब तक लोगों के मन और मस्तिष्क पर बनी हुई है। लेकिन अब एक बार फिर लोगों पर बड़ा संकट मंडराता हुआ नजर आ रहा है। जो वैक्सीन एक वक्त पर जीवनदायिनी मानी जा रही थी, अब वही जान पर संकट बन गई है। ब्रिटेन से लेकर भारत समेत दुनिया भर में कोविड वैक्सीन पर गंभीर सवाल खड़े हो गए हैं और अब इसे लेकर डॉक्टरों ने Modi Sarkar से गुहार लगाई है। तो क्या है पूरा मामला, जानने के लिए देखिए खास रिपोर्ट।
कोविड वैक्सीन को लेकर विवाद थमता हुआ नजर नहीं आ रहा है। वैक्सीन बनाने वाली ब्रिटेन की कंपनी AstraZeneca ने अपनी वैक्सीन दुनिया भर से वापस मंगा ली है। ऐसे में अब देश की जनता की निगाहें Modi Sarkar पर टिकी हुई हैं कि सरकार कब कोई कदम उठाएगी। हालांकि सरकार ने अब तक मामले में कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन डॉक्टर्स के समूह ने जरूर इसके खिलाफ आवाज उठा दी है। डॉक्टर्स के एक समूह ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की बनाई गई वैक्सीन कोविशील्ड की सुरक्षा को लेकर गहरी चिंता जताई है। Awaken India movement A I M के बैनर तले डॉक्टरों ने एक संवाददाता सम्मेलन में Modi Sarkar से वैक्सीन के फॉर्मूले को रिव्यू करने की मांग की है। साथ ही डॉक्टरों ने Modi Sarkar से वैक्सीन के व्यापारीकरण पर रोक लगाने की भी मांग की है। डॉक्टरों ने सरकार से जनता पर वैक्सीन के साइड इफेक्ट्स के केसेस को जल्द से जल्द पहचान करने का और निगरानी तंत्र के कार्यान्वयन का भी अनुरोध किया है। संवाददाता सम्मेलन में रेडियोलॉजिस्ट एवं कार्यकर्ता डॉक्टर तरुण कोठारी ने Modi Sarkar पर आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार ने कोविड रोधी टीकाकरण के बाद दुखद मौतों के बढ़ते मामलों को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया है और वैज्ञानिक जांच के बिना कोविड टीकों को सुरक्षित एवं प्रभावी रूप में प्रचारित करना जारी रखा है। उन्होंने कहा कि दुनिया कोविड वैक्सीन के थ्रोम्बोसिस एवं थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम टी टी एस नामक दुष्प्रभाव के बारे में जान रही है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने तो ये तक कहा कि उसने दो हज़ार इक्कीस में ही टी टी एस सहित दुर्लभ से अत्यंत दुर्लभ सभी दुष्प्रभावों का खुलासा किया था, लेकिन अब तक Modi Sarkar ने वैक्सीन के साइड इफेक्ट्स को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। हाँ, वैक्सीन सर्टिफिकेट से जरूर pm modi की तस्वीर हट गई है। अब तो डॉक्टरों ने भी Modi Sarkar से गुहार लगाई है। ऐसे में देखना यह होगा कि क्या सरकार इस पर कोई प्रतिक्रिया देती है। db live ki report.